हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो ठंडियों का मौसम तो शुरू हो चुका है और इस ठंडी के मौसम में बनाए बहुत ही ज़बरदस्त ये पालक और सोआ की दाल तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलो बनाते हैं आज पालक और सोआ की दाल। तो यहाँ मैं पालक धुल के साफ़ करके रख ली हूँ और थोड़ा सा मैं सोआ भी ली हूँ। इससे बहुत ही खुशबूदार हमारा ये दाल बन के रेडी होगा। तो इसे मैं बहुत बारीक कट करूँगी ताकि हमें फिर बाद में इसे मिक्स ना करना पड़े ज़्यादा। तो इसे बारीक मैं काट लेती हूँ पहले। तो दाल ले ली हूँ मैं, मटर के दाल है आधा कप और आधा कप से कम अरहर के दाल और उड़द के दाल है। ये काली वाली उड़द आती है वो है। तो इन तीनों को अच्छे से मैंने साफ़ करके रख ली हूँ। अब मैं इसे एक बाउल में रखूँगी और इसे धुल लेती हूँ दो से तीन पानी अच्छे तरीके से। तो अब मैं एक कुकर ले ली हूँ और उसमें डाल दूँगी कटे हुए पालक सोवा। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी पाँच से छः कली लहसुन के और एक मीडियम साइज़ का प्याज, हरी मिर्ची जो मैंने बीच से चीरा लगा दी हूँ। और इसमें डालूँगी मैं दो टमाटर मीडियम साइज़ के। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये मैंने जो दाल आप लोग को दिखाई थी इसे धुल के मैं इसमें डाल देती हूँ। और मैं डालूँगी एक चम्मच हल्दी, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और इसमें डालूँगी मैं स्वाद के हिसाब से नमक। नमक आप अपने हिसाब से रखें जितना कम ज़्यादा खाते हो। और इसमें डाल दूँगी मैं लगभग दो गिलास पानी कि दाल भी है अच्छे से इसमें पक जाए। और अब मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ और चार से पाँच सीटी मैं लगाऊँगी कि अच्छे से दाल और पालक सोआ अच्छे से सब पक जाए। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए बनके रेडी हो चुकी है ये हमारी दाल। तो मैं इसमें पानी ऐड नहीं कर रही हूँ। अगर आपको पानी इसमें डालना है तो डाल सकते हैं, लेकिन इतना गाढ़ा बिल्कुल सही है। तो अब हम इसका तड़का लगा लेते हैं। तो तड़का पैन रख दी हूँ मैं, इसमें डालूँगी मैं दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। अच्छे से गर्म होगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये तीन से चार सूखी लाल मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा लगता है ये दाल में। और इसमें ऐड कर दूँगी मैं ये राई दाना और इसमें ऐड करूँगी मैं हींग। तो हींग के बगैर तो दाल ये अधूरी रहती है। तो एक चम्मच मैं हींग ऐड कर दी हूँ। अच्छे से ये पक चुका है। तो देखिए तड़का हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है।
और ये दाल हमारी कैसी लगी आपको ज़रूर बताना कमेंट में। तो बहुत ही अच्छी ये दाल बनके रेडी हुई है। हमारी recipe अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। और देखिए इतना थिकनेस बहुत ही अच्छा है। जैसे आप लोग को गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा पानी इसमें डाल के और पका भी सकते हैं। तो देखिए बहुत ही परफेक्ट बनी है दाल। तो मिलते हैं अगले recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।